नमस्कार, मैं हूं Suresh Cwhanke और आप देख रहे हैं chalte chalte. chalte chalte के लिए आज हम एक ऐसे शख्सियत को आपके सामने लेकर आए हैं, भले आप उनसे असहमत हो सकते हैं लेकिन आप उनको इग्नोर नहीं कर सकते, जिनको दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम नेता भी कहा जा सकता है। Azam Khan जी, आपका स्वागत है। दुनिया का बड़ा नेता इसलिए कह रहा हूँ कि आप जिस उत्तर प्रदेश के मंत्री हैं, वो उत्तर प्रदेश अगर हम देशों की तुलना में लोक संख्या देखें, आबादी देखें तो पाँचवें सातवें नंबर पर आता है। और आपने आपका जो तीखे बाण है, तीखे शब्द है, ऐसे ऐसे बयान है जिससे दुनिया भर में तो अपनी पहचान बनाई ली है।
सवाल का जवाब देता हूँ।
हम्म,
सवाल गलत, जवाब गलत।
हम्म,
सीधे सवाल का सीधा जवाब, टेढ़े सवाल का टेढ़ा जवाब।
बिल्कुल बिल्कुल बताइए।
जो प्रश्न होगा उसका जवाब मिलेगा।
हम्म,
समाज जो सवाल मुझसे करता है मैं उसमें कोई कंजूसी नहीं करता, बेईमानी नहीं करता, जवाब देता हूँ।
अभी तो सवाल पूछा ही नहीं, अभी तो परिचय ही बता रहा हूँ आपका।
औरों के सवाल की बात कर रहा हूँ जिसकी वजह से मैं बदनाम हूँ।
लोग आपके प्रति इतना गुस्सा है लोगों के मन में कि आपके आपकी chalte chalte करने जा रहा हूँ, ये मैंने सोशल मीडिया पे डाला तो थर्टी नाइन थाउजेंड कमेंट आए हैं। आज तक हिंदुस्तान में मैंने इतने नेताओं के, मुख्यमंत्रियों के chalte chalte के किसी के लिए इतने इतने कमेंट नहीं आए।
मोहब्बत की बुनियादी शर्त है नफ़रत और नाराज़गी।
हम्म, हम्म,
यही लोग जो मुझसे इतनी नफ़रत करते हैं ये मुझसे इतना ही प्यार करेंगे जब मेरी असली ज़िंदगी को जानेंगे, और जब उन्हें ये मालूम होगा कि मैं कैसा इंसान हूँ तो ये सारे लोग मुझसे मोहब्बत करने वाले इसलिए हो जाएंगे कि जैसे मैंने कहा कि मोहब्बत की शुरुआत हमेशा नफ़रत से होती।
हम्म। लेकिन ये जानेंगे कैसे? आपका तो वही परिचय हम जानते हैं जो सारा टीवी वाले, मीडिया वाले दिखाते हैं।
आप जनवाएंगे, आप जनवाएंगे, आप बताएंगे।
लोग ये कहते हैं कि Azam Khan जी को पूछिए कि वो गले में कौन सी उन्होंने विष की थैली रखी है जो इतने सालों से ख़त्म ही नहीं हो रही है, और शायद वो सेल्फ वहाँ दोबारा तैयार हो जाती, विष विष वपन हो रहा है।
लेकिन कोबरा अभी तक नहीं मरा।
हाँ, तो क्या कारण है?
ये तो कोबरा बताएगा।
नहीं तो ये आपको पूछ रहे हैं, आपको कहा गया है सीधे सीधे।
मैं तो हर हाल में खुश हूँ।
हाँ।
मोहब्बत करने वाले मोहब्बत करें उससे खुश हूँ, नफ़रत करने वाले नफ़रत करें
हम्म, हम्म,
खुश हूँ।
हम्म।
अपने काम से काम रखता हूँ और बहुत ही ईमानदार हूँ अपने काम में।
नहीं, लेकिन आपकी ईमानदारी के साथ आपने दूसरों का सम्मान भी करना चाहिए ना।
किसका नहीं किया?
देखिए, आप, आप मैंने देखा आपके यहाँ पर आपने मछली पाली हुई है, मुर्गी पाली हुई है, बकरी पाली हुई है, गाय भी पाली है, जो कि शायद hindu नहीं जानते होंगे, लेकिन आप हिंदुओं के प्रति मन में मोहब्बत नहीं पालते।
ये आपसे किसने कह दिया? ये इतना बड़ा विश्वविद्यालय आप देख रहे हैं, खरबों रुपए की, करोड़ों नहीं खरबों, मेडिकल इंस्टीट्यूट बना रहा हूँ।
आपका सारा द्वेष, हाँ, ये करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट है। हम्म, खरबों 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 रुपए की। हाँ, हम्म,
इसमें अस्सी प्रतिशत पैसा मेरे hindu दोस्तों का है।
क्या बोल रहे हैं?
हाँ सच है। सात करोड़ रुपया सिर्फ मस्जिद में हिंदुओं का लग चुका है।
अच्छा,
देते हैं मुझे, क्योंकि भरोसा करते हैं। उन्हें मालूम जी।
दो मस्जिदें आपने यहाँ बनाई, लेकिन एक भी मंदिर नहीं बनाया।
मंदिर वाले लोग भेजिए, भेजिए।
मैं देता हूँ जौहर यूनिवर्सिटी में मंदिर बनाने के लिए Suresh Cwhanke.
मंदिर बनाने के लिए तो पैसा मेरे पास है, मंदिर में आने वाले भेजिए।
तो क्यों नहीं आएंगे? हम आएंगे तो माथा टेकेंगे। और अभी तो बहुत सालों तक आपको सवाल पूछने पड़ेंगे।
बात मस्जिद, बात मस्जिद और मंदिर की नहीं है, बात ये साबित करना है कि मस्जिद के लिए भी मुझे hindu दोस्त पैसा देते हैं, इस विश्वविद्यालय के लिए hindu दोस्तों ने पैसा दिया है और इतना दिया है जिससे पूरा विश्वविद्यालय तैयार हुआ है।
हाँ। नहीं, लेकिन ये आप बता,
और हमसे कहते हैं पाकिस्तान चले जाओ।
क्योंकि आप भारत माता को डायन कहते हैं,
ये तो बात बहुत पुरानी हो गई, बहुत पुरानी हो गई।
फिर भी
देखिए, असल में तकरीर का एक फ़न है और वो फ़न सबको नहीं आता, मुझे आता है, पैदाइशी तौर पर आता है। हमने कहा था कानपुर के एक जलसे में कि वो माँ जो अपने बच्चे के खून की प्यासी है वो माँ नहीं है, डायन है। लोगों ने इसे भारत माँ से जोड़ दिया, इसमें हमारी कोई गलती नहीं।
तो आपको भारत माता से कोई आपत्ति नहीं, आप भारत माता की जय कहने को तैयार हैं।
मैं मादर वतन कहता हूँ और आप ज़िद दिलाते हैं, आप लोग नोचते हैं, आप लोग, आप, आप लोग मजबूर करते हैं इस बात के लिए कि ओवैसी वो कहे जो आप चाहते हैं।
हम्म। प्यार से बात कर रहा हूँ ajam khan जी, कहाँ नोच रहा हूँ? क्यों गंदे आदमी का नाम ले रहे हैं?
आप ओवैसी को, क्योंकि उससे फ़ायदा होता है आपको।
क्यों गंदे आदमी का नाम ले रहे हैं? मेरा तो प्रश्न आपसे ये है कि आप इतना बड़ा विश्वविद्यालय बना रहे हैं और कह रहे हैं कि इतने करोड़ हिंदुओं ने आपको पैसे दिए हैं, और आप उनके प्रति मन में द्वेष क्यों रखते हैं? आपकी हर बात hindu के खिलाफ क्यों जाती है?
मैंने, मैं कोई एक बात, कोई एक बात बताएं आप, मगर क्योंकि आपकी दुकान ही इससे चलती है। मैंने कहा ना कि हम तो आइटम गर्ल हैं आपकी, जैसे फिल्मों में होती है। अगर आप हमें गाली नहीं देंगे, हमें सांप्रदायिक नहीं कहेंगे, देशद्रोही नहीं कहेंगे, पाकिस्तान चले जाओ नहीं कहेंगे, तो आपकी दुकान कहाँ चलेगी?
नहीं, ऐसा नहीं। अ- अ- अगर अगर नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
हमारे सिवा कोई माल है ही नहीं आपके पास। हमसे मजबूत विरोधी कहाँ मिलेगा आप?
आप आप क्यों बोलते हैं? चलिए, हमें शौक है आइटम घर का आइटम सॉन्ग देखने का, आप नाचना बंद कर दीजिए, हमारा शौक बंद हो जाएगा। आप हमारे शौक के लिए क्यों आइटम कर रहे हैं?
हम नाचना बंद कर दें।
हाँ, आप नाच, आप आइटम सॉन्ग बंद कर दीजिए।
और आपको नाच देखने का बड़ा शौक है, हम्म?
हाँ, तो ये ये तो ये तो डिमांड है, ये तो ये तो पूरा होगा।
तो कैसे तय होगा, कैसे तय होगा? आपका शौक है नाच देखना, मैं नाचना बंद कर दूं तो फिर कैसे कारोबार चलेगा आप?
हाँ, कुछ अच्छा काम करिए, ये यूनिवर्सिटी चलाइए, ये करिए।
ये, ये अच्छा काम, एक, एक दाग, एक दाग,
कहाँ वो वो वोट की राजनीति के लिए, मुख्यमंत्री बनने के लिए, मुसलमानों के वोट लाने के लिए, मुलायम सिंह के लिए देने के लिए, क्यों क्यों इतना कर?
अपमान न करें आप, अपमान न करें आप हमारा।
कभी नहीं करेंगे।
प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहते। I claim for to be prime minister.
अच्छा, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है।
बिल्कुल प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं और कहते हैं या तो पागल खाने भेजो हमें या प्रधानमंत्री बनाओ।
उसके नीचे
इंसल्ट ना करें हमें।
अच्छा।
पूरे राजनीतिक जीवन में एक दाग दामन पर नहीं है।
नहीं खैर उस पर तो मैं, क्योंकि मेरे पास आपके खिलाफ या आपके भ्रष्टाचार की कोई बात नहीं है तो मैं वो नहीं कहूँगा, लेकिन जो सवाल लोगों ने भेजे हैं जो हेट्रेट के हैं, हेट्रेट के हैं, कई सवाल मैं, मैं कह रहा हूँ कि उनतालीस हजार सवाल है।
<laughs> एक सवाल, एक सवाल, एक सवाल
लोग कहते हैं कि जैसे डायन वाला प्रश्न था, वैसे ही भारत माता वाला प्रश्न था, उसका भी आपने जवाब दिया।
मैंने जवाब दे दिया आपको, जवाब दे दिया मैंने आपको।
आप कहते हैं कि मुसलमान प्रताड़ित किए जा रहे हैं हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान का बहुसंख्यक hindu अगर मुसलमानों को प्रताड़ित करने लगे तो मुसलमान यहाँ रह नहीं पाते, बढ़ नहीं पाते, फल फूल नहीं पाते।
किसी को व्यक्तिगत, हाँ हाँ हाँ, यही गलत ख्याल है।
क्यों?
अगर आप ऐसा करेंगे तो पूरे देश का भविष्य खतरे में आ जाएगा।
देखिए मतलब सच बोले हम तो आप कहते देश खतरे में आ जाए तो
सच कह रहे हैं आपसे, रोकिए आरएसएस को और कम्युनल फोर्सेस को
हम्म।
कि ये स्ट्रेटेजी बहुत महंगी पड़ जाएगी।
हम्म।
मेरे जैसे लोग नहीं मिलेंगे जो किसी भी कीमत पर इस बात के लिए तैयार ना हो कि कोई मूवमेंट हिंदुस्तान में आतंक पर आधारित नहीं चलना चाहिए, किसी को हथियार उठाने की इजाज़त नहीं होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन 6 दिसंबर बानवे को मस्जिद गिराने के लिए डायनामाइट का इस्तेमाल हुआ था और यही सबसे बड़ी गलती थी।
तो एक बड़े कलंक को पोछा गया ना।
कौन सा कलंक?
बाबर तो आपका था नहीं, बाबर से आपका क्या संबंध? आपके पूर्वज तो hindu थे,
नहीं, हमारे पूर्वज hindu नहीं थे, इंसान थे, इंसान थे।
तो कहाँ से आए? कहाँ से आए?
हम इंसानों के ना, वो भी इंसान, जिनका धर्म नहीं है वो भी इंसान है, जिनका धर्म, जिनका कोई धर्म नहीं है वो भी इंसान है।
देखिए बात आप अनुत्तर मत करिए। आप, आप एक Azam Khan सच बोलने के लिए जाने जाते हैं, Azam Khan सच बोलने के लिए जाने जाते हैं, तो, तो क्या कोई धर्म नहीं था?
किसका?
कितने पीढ़ी के मुसलमान हैं आप?
न जाने कितने लोग रहे दुनिया में जिनका कोई धर्म नहीं था और बड़े काम किए।
बापू का एक भजन है, रघुपति राघव राजा राम, सबको सम्मति दे भगवान, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम। ये सिर्फ, ये सिर्फ मंदिरों में होता है, मस्जिद में नहीं होता।
समझाइए आरएसएस को, ये ये आरएसएस को समझाइए।
ये मस्जिद में कब होगा?
मस्जिद में होता है अल्हम्द,
ईश्वर अल्लाह तेरो नाम ये कब होगा? अयोध्या में प्रभु राम जो करोड़ों हिंदुओं के आस्था का प्रतीक है, एक टेंट में बैठे हैं, उस टेंट का कपड़ा बदला नहीं जाता, वहां पर एसी लगाना है।
मस्जिद गिराकर, मस्जिद गिराकर ये राम का चरित्र होता अगर राम होते, मस्जिद गिराते राम, राम मस्जिद गिराते, राम मस्जिद गिराते, राम बेगुनाह मुसलमानों को मारते, बच्चों को तेजाब में गलाते गुजरात की तरह राम अगर होते, राम होते तो ये कुछ नहीं होता।
मस्जिद मुसलमानों के लिए मस्जिद कोई पवित्र स्थान नहीं होता, मस्जिद बदली जा सकती है। अब आप गुजरात ज़्यादा मत बोलिए, क्योंकि गुजरात से बड़े कांड तो यूपी में हो गए, गुजरात से बड़े कांड तो यूपी, मथुरा अकेला कांड कितना बड़ा हो गया।
राम होते तो ये नहीं होता। नहीं नहीं, मैं ये वो अलग, वो अलग सवाल है। और, और हम आपको ये भी बतला दें,
अगर राम के प्रति इतनी आस्था है तो उत्तर प्रदेश में राम का मंदिर बनने में Azam Khan की कोई निर्णायक भूमिका होगी?
आज हम आपको एक आस्था और बता दें और इस्लाम के बारे में भी बता दें।
हम्म हम्म
एक सौ एक लाख बीस हज़ार पैगंबर आए हैं दुनिया में, ये कुरान कहता है।
हम्म
कुरान के हर हर शब्द पर हमारा ईमान है।
हम्म
अगर एक शब्द हम नहीं मानते तो हम मुसलमान नहीं हैं। कुरान कहता है एक लाख बीस हज़ार पैगंबर आए हैं, जिनमें से चंद के नाम कुरान में हैं, तकरीबन बीस के।
एक लाख बीस हज़ार में से बीस को कम कर दें, बाकी वो नाम हैं जो कुरान ने नहीं लिखे हैं, उनमें राम भी हो सकते हैं, उसमें कृष्ण जी भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं।
तो उनका मंदिर बनाने में कोई नहीं, उनका मंदिर बनाने में कोई भूमिका हो? मुलायम सिंह बनाना चाहते हैं, लेकिन ajam khan आड़े आते हैं, ऐसा लोग कहते हैं।
मस्जिद गिराकर बहुत सम्मान है।
नहीं तो गिर गई ना। अभी क्या, अभी
इतने बहुमत का हिंदुस्तान एक पाँच सौ साल पुरानी इमारत को डायनामाइट से उड़ा दिया, ये ये है, ये ये बहादुरी है आपकी।
छत्तीस हजार लिस्ट, छत्तीस हजार लिस्टेड,
500 मीटर तक बाईस बटा तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास की रात तक नमाज हुई है और सुबह मिंबर पर मूर्तियां रखी मिली।
देखिए ही, ही
500 मीटर तक मुसलमान नहीं जा सकता, 500 मीटर तक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से मुसलमान नहीं जा सकता।
अच्छा मानिए, नहीं नहीं मानिए, मानिए कि अगर हिंदुओं ने एक बिल्डिंग को,
आपने आपने जाकर एक भीड़ जाकर वहां मस्जिद को गिरा देती है, कहाँ बहादुरी है?
अच्छा मानिए कि एक एक बिल्डिंग को बॉम्ब लगाकर गिरा दिया, किसी इंसान पे तो आज तक बॉम्ब नहीं फेंका ना, या इस्लाम के नाम पर क्या क्या कितने बॉम्ब धमाके, क्या क्या गले काटे जा रहे हैं।
गुजरात, गुजरात, ओहो देखिए देखिए देखिए, मन की बात आ गई ना। वो सब आपके लोग हैं, वो सब आपके लोग हैं।
हाँ, IS हमारे लोग हैं, IS हमारे लोग हैं, अलकायदा हमारे लोग हैं।
हाँ हाँ, अरे ये ये भी सामने आ जाएगा कि अलकायदा के लोग किसके हैं। ये तो सामने आ गया कि बीजेपी के एमपी दाऊद से कितनी बार बात करते हैं एक महीने में। प्रधानमंत्री जी पाकिस्तान गए थे बगैर किसी इंफॉर्मेशन के, उस कमरे में कौन कौन लोग थे? I challenge कि आप फोटो रिलीज कीजिए।
नहीं, ये तो आपका एक मतलब हम मीडिया वाले, लेकिन हम लोगों से आपके पास एक बड़ी होशियारी है, मीडिया में आपसे हमसे ज़्यादा आप बने रहते हैं, और इसलिए दाऊद का और मोदी का नाम जोड़ दिया।
नहीं, क्यों? तो क्यों नहीं फोटो रिलीज करते? प्रधानमंत्री, प्रधान क्यों नहीं है फोटो?
अब जो फोटो है ही नहीं वो कैसे रिलीज होगा?
सबूत नहीं रखेंगे।
मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप करिए रिलीज।
प्राइम मिनिस्टर हमारा, हमारे देश का, हमारे देश का प्राइम मिनिस्टर, हमारे देश का प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलता है और फोटो नहीं है।
जिस सोर्स ने आपको बताया है कि दाऊद और मोदी एक साथ थे, वो फोटो दे दे।
Is this not a conspiracy?
Video है, सारी चलाए ना, सारे चैनल पे।
कहाँ है, कहाँ चला? उस कमरे का वीडियो कहाँ है?
अब आप वो वो कमरे का आप रिलीज करिए, हाँ, क्योंकि आप आरोप लगाते हैं तो आप रिलीज भी करिए।
मैं रिलीज करूं, मुझे साथ ले गए हो तो।
पाकिस्तान जाने के लिए तो आप तो आप खुद कह रहे जाना चाहते हैं, इसका मतलब हम कहे हम कहे पाकिस्तान चले जाओ तो आप गुस्सा होते और आप कहते हैं कि मोदी जी मुझे लेके जाते।
मैं आज तक नहीं गया, आज तक, हम आज तक नहीं। मैंने कहा कहा तो फोटो के लिए कह रहा हूँ, फोटो के लिए कह रहा हूँ।
अभी तो आपने कहा, फिर आप कहते कि एक एक इतने बड़े नेता को फोटो का काम।
मेरे परि मेरे परिवार के लोग पाकिस्तान में हैं, मैं सगी बहन के बच्चों को नहीं पहचानता, उनकी कहाँ शादियाँ हुई नहीं जानता, आज तक पाकिस्तान नहीं गया।
हम्म हम्म
लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर बगैर सिक्योरिटी क्लियरेंस लिए अपने दोस्त से मिलने चले जाते हैं, उनकी माँ के लिए मलियाबादी आम ले जाते हैं, कश्मीर की शाल ले जाते हैं और सरहदों पर लोग मारे जाते हैं।
उसमें सिक्योरिटी की जरूरत क्या है?
उन्होंने तो कहा यह था कि प्रधानमंत्री बनने के सौ दिन के अंदर पाकिस्तान का अस्तित्व ख़त्म कर दूंगा। कहाँ है?
नहीं नहीं, सिक्योरिटी की जरूरत क्या है?
क्या क्या कहकर सत्ता में?
शेर शेर कभी दिखता नहीं इधर उधर, शेर तो ऐसे बाहर निकलते हैं।
अरे फिर भी जानवर है शेर, इंसान बनो।
<laughs> मैं आपके फोटो के साथ <laughs>
हाँ, शेर फिर भी जानवर है, जानवर नहीं बनना, इंसान बनना है।
आप, आप बड़ी इंसानियत दिखा रहे हैं लोगों में। देखिए वहाँ पर मुलायम सिंह के नाम से ह्यूमैनिटी फैसिलिटीज आपने खोला है, यहाँ इसी एंगल से ह्यूमैनिटी दिख रही है। मैं कैमरामैन को भी थोड़ी देर में दिखाने के लिए कहूँगा कि दुनिया भर में मुलायम सिंह के नाम से ह्यूमैनिटी नाम का अगर कहीं कुछ है तो यहाँ है, जिसको मुल्ला मुलायम कहते हैं लोग, मुल्ला, मुल्ला मुलायम कहते हैं।
आप, आप बहुत तो बुरा है, बुरा है, बुरा है।
नहीं, अगर काम अच्छा हो रहा है तो नहीं,
आपको तो, आपको तो वो hindu भी पसंद नहीं है जो किसी मुसलमान के लिए हमदर्दी रखे।
नहीं ऐसा हम नहीं कहते। ये hindu ही रख सकता है, ये भी बताता हूँ, ये भी बताता हूँ। आपका ये काम अच्छा है, हम उसके साथ है, इस, ये, इसमें हमें कोई आपत्ति नहीं।
अच्छा, हमारा कोई बुरा काम तो बताइए।
ये बता देंगे, अभी लोगों को दिखाएंगे, आपके काम भी दिखाएंगे और बुरा भी बताएंगे। एक बात माननी पड़ेगी, आप राजनीतिक दृष्टिकोण से बड़े चतुर हैं। जनरली जो गुरु होता है ना, चेला उसका धर्म अपनाता है या उसका जैसा हो जाता है। आप एक ऐसे चेले मुलायम सिंह के कि आपने ajam khan ने मुलायम सिंह को मुल्ला मुलायम बना दिया। कितना प्रेम भरा है मुसलमानों के प्रति उनके।
मुल्ला मुलायम बनाकर हमें कुछ लाभ नहीं हुआ, राजनीतिक लाभ भी नहीं हुआ, आपको हुआ।
क्यों? आज आप मुख्यमंत्री हैं, नाम के नहीं है, बस सारी सरकार चला रहे हैं।
मैं और ये कहा। अच्छा, अब आपका ये षड्यंत्र भी है कि मैं मंत्री से भी निकाला जाऊं।
नहीं, आपको तो प्रधानमंत्री बनना होगा तो ये मंत्री तो छोड़ना ही होगा ना।
पहले तो ये कहा जाता था कि उत्तर प्रदेश में साढ़े चार मुख्यमंत्री हैं और अखिलेश यादव आधे हैं, उन चार में से एक मैं था।
हम्म, हम्म।
अब भी क्या यही राय है?
हाँ, आप मुख्यमंत्री से ज़्यादा भीड़ आपके पास है,
इसलिए कि मैं लोगों के काम आता हूँ, इसलिए कि मैं झूठ नहीं बोलता, इसलिए कि मैं सच्चा हूँ और मेरे दामन पे कोई दाग नहीं है।
इसलिए भी क्योंकि मुख्यमंत्री के पास कुछ है ही नहीं। जो साइन करने से डरता है, जो फाइल पर खुद साइन करने के बजाय सेक्रेटरी से साइन करवाता है, ऐसा तो मुख्यमंत्री है आप।
ऐसा नहीं, वो क्योंकि सिस्टम का एक हिस्सा है, ये तरीका रहता है। मुख्यमंत्री सारे विभाग नहीं देख सकते।
पहले हम मुलायम सिंह पर आए थे, मुलायम सिंह को आपने वोटों का इतना एक गट्ठा पूरी वोट बैंक बनाकर मुलायम सिंह के साथ आप ऐसे खड़े हैं कि मुलायम सिंह आपको छोड़ नहीं सकते। अमर सिंह को गले लगाना हो तो भी आपकी परमिशन चाहिए,
नहीं, मेरी परमिशन नहीं है, नहीं, बिल्कुल नहीं है।
शायद इस बार परमिशन नहीं है।
स्टिल I don't agree.
अच्छा, ऐसा क्या बुरा है अमर सिंह में? शेरो शायरी करता है, लोगों के शौक पूरे करते हैं, अच्छा बोलते हैं।
वो ट्रक के वो शेर व शायरी जो ट्रक के पीछे लिखे होते हैं ना शेर, वो वाली।
हम्म, हम्म। देखिए, आदमी अगर एकदम घटिया होता तो मुलायम सिंह को क्यों प्यारा होता? जब मुलायम सिंह वो दल में ना रहते हुए उसको अपने दिल में रखते हैं तो कुछ तो है अमर सिंह में। आपका मौन कुछ कहना चाह रहे हैं।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं,
हाँ, आप अमर सिंह पे ज़्यादा बोलना नहीं चाहते, ऐसा दिख रहा है।
ज़रूरी थोड़ी है कि हर आ, हर बात पर कुछ बोला जाए।
आप राज्यसभा में भेज रहे हैं उनको, नेता बनाकर भेज रहे हैं।
जी जी,
अब samajwadi party की जो पॉलिटिकल अफेयर डील्स होगी अमर सिंह करेंगे।
जितने अपमानित होकर वो जा रहे हैं, अगर मेरे साथ ऐसा होता तो मैं ज़िंदगी भर प्रधान भी नहीं बनता।
<laughs> अपमानित तो आपको भी किया गया था जब पार्टी छोड़ी थी।
छोड़ी नहीं थी, मैं निकाला गया था।
हाँ, तब उस इसी मुलायम सिंह के लिए।
और मैं नेताजी को भी दुरुस्त कर देता हूँ, जब वो ये कहते हैं कि तुमने छोड़ी थी, मैं कहता हूँ नहीं नेताजी हमने छोड़ी नहीं थी, आपने हमें निकाला था।
आप तो नेताजी को मालिक कहते हैं पार्टी का।
हाँ सच है।
इतना स्वाभिमानी आदमी एक मालिक के नीचे राजनीति की नौकरी क्यों कर रहा है?
क्या करें,
अरे खुद अपना दल बनाए, तो खुद दल बनाइए, लड़िए।
ये प्रधानमंत्री हम
अब तो इतना बड़ा वोट बैंक है आपके पीछे।
बच्चों का भविष्य देखें या दल बनाएं?
नहीं, ये तो देखिए, ये तो आपके रिटायरमेंट का प्लान होना चाहिए।
क्यों क्यों
क्यों क्यों रिटायरमेंट के बाद देखिए इनका भविष्य।
कोई किसी ने किसी ने रिटायरमेंट के बाद इतना बड़ा काम किया हो उसका नाम बता दीजिए।
अभी तो अभी तो राजनीति करिए। नहीं, ये ठीक है, ये तो जीवित रहते भी नहीं किया है, ये मानना पड़ेगा। हम आपके वैचारिक दृष्टिकोण से विरोधी है, लेकिन जो यूनिवर्सिटी का आप काम करें,
आप हमारे साथ रहेंगे तो आप हमारे विचारों के साथ हो जाएंगे, क्योंकि हम इतने अच्छे इंसान हैं।
नहीं देखिए, हमारा हमारा अपना होने के लिए आपको बहुत बदलना पड़ेगा।
क्या बदलना, बस कुर्ते का रंग ही तो बदलना पड़ेगा।
नहीं नहीं नहीं, नहीं कुर्ते रंग की कोई बात नहीं है।
फिर क्या है कि
ये तो क्या है, मुझे तो बड़ा विशेष लगा कि आपने काला रंग क्यों पहना है, आईएएस वाले पहनते हैं उधर।
ये आ, हमेशा मैं काली बंडी पहनता हूँ क्योंकि प्रॉफिट पहनते थे।
अच्छा, लेकिन आजकल वो पहन के बहुत लोग गलत काम कर रहे हैं।
नहीं, मेरे प्रॉफिट पहनते थे इसलिए मैं पहनता हूँ, और लोग क्यों पहनते हैं वो मैं नहीं जानता।
<laughs> राजनीति की बात को कंटिन्यू करते हैं। सुना है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव में मुख्यमंत्री के तौर पर ajam khan को प्रोजेक्ट किया जाएगा और समर्थन देने के लिए देशद्रोही ओवैसी की पार्टी रहेगी और वो दिल्ली के जामा मस्जिद का इमाम जो जन्म के अधिकार पर वहाँ बैठ के इस्लाम की इतनी बदनामी कर रहा है, जिस आदमी की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, वो आदमी आपको प्रोजेक्ट कर रहा है।
ये दोनों आपके लोग हैं, दोनों आपके हैं, दोनों आपके हैं, दोनों आप
क्या आप बोल रहे हैं आप? वो तो Suresh Cwhanke के सामने आने की हिम्मत नहीं कर सकते।
देखिए, दोनों आपके हैं।
मैं चैलेंज करता हूँ दोनों को chalte chalte में आके दिखाए।
125 करोड़ का हिंदुस्तान जिसमें hindu मुसलमान सब हैं, सब जानते हैं कि ये दोनों आपके हैं और आप इनके हैं।
क्या ये आ नहीं सकते सामने, ये चोर है।
दिल्ली वाले साहब की नहीं, वो जो भी हैं आपके हैं, आपके हैं और आपके काम आते हैं।
ये देखिए उनके वंशज आ गए इधर, वो पीछे आ गए।
वो
हालांकि इसकी भी ये बड़ा ईमानदार होता है,
वो बहरहाल वो आपके हैं और आप उनके हैं।
लेकिन वो आपको मुख्यमंत्री का कैंडिडेट बनाना चाह रहे हैं।
जिन साहब की आप दिल्ली वालों की बात कर रहे हैं, उन्हें दो पेट्रोल पंप, दो गैस एजेंसियां किस सरकार के मंत्री ने दी हैं?
हाँ। हम्म। नहीं, मैं नहीं जानता।
मैं जानता हूं, आपकी सरकार के मंत्री ने दी हैं, जो अभी इस वक्त गवर्नर हैं उत्तर प्रदेश के।
हम्म। आप हमारी सरकार क्यों कह रहे हैं? मैं तो एक पत्रकार हूँ, मेरा राजनीति से क्या संबंध है? हाँ, मैं हिंदुत्ववादी हूँ और वो हिंदुत्ववादी हूँ, इसलिए एक मुसलमान से ईमानदारी के साथ बात करने के लिए तैयार।
ये कितनी कमज़ोर बात है, आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन से दामन छुड़ाए ले रहे हैं।
बिल्कुल नहीं। मैं संघ की बात करें तो मैं स्वयंसेवक था, मैं स्वयंसेवक हूँ और स्वयंसेवक रहूँगा। और और स्वयंसेवक होने का मुझे कोई भी नुकसान मंजूर है, कोई फ़ायदे के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ। azam khan के सामने बता रहा हूँ, मैं स्वयंसेवक हूँ।
तो मैं ये तो मैं तो मैं यही तो आप समाजवादी हो जाइए ना।
नहीं, इसके लिए होने की क्या जरूरत है? संघ का स्वयंसेवक होना अपने आप में एक परिचय है।
अब देखिए, यही फ़र्क है, यही फ़र्क है कि संघ का स्वयंसेवक समाजवादी नहीं है।
हाँ, हिंदुत्व में समाजवाद है, इस हिंदुत्व में मानवतावाद है, हिंदुत्व में सब कुछ है।
जबकि एक अच्छा इंसान होने के लिए, एक अच्छा इंसान होने के लिए समाजवादी होना ज़रूरी है।
प्रधानमंत्री तो सन्यासी व्यक्ति है, सब कुछ छोड़ चुके हैं। देश के लिए इतना काम करने वाला प्रधानमंत्री कहाँ मिलता है? आपका मुख्यमंत्री पाँच बजे के बाद टेनिस खेलने जाता है, स्विमिंग करने जाता है,
और हमारा और हमारा प्रधानमंत्री देश में रहता ही नहीं।
अठारह घंटे काम कर। नहीं, कहीं भी रहे, देश के लिए है, देश के लिए है।
हम्म हम्म सच बात।
इससे इससे ज़्यादा क्या हो सकता
अफ़गानिस्तान चले जाएं, बिना बताए पाकिस्तान चले जाएं, किसी के साथ बैठ लें।
है? सऊदी अरेबिया चले जाएं, ईरान चले जाएं, ये सारे दुनिया के मुसलमान मोदी से प्रेम करते हैं और हिंदुस्तान के मुसलमान नहीं करते।
वो बताइए सऊद, वो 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 देखिए दुबई का,
क्या भारत के अंदर के मुसलमान नहीं करते ना? आप तो मोदी के खिलाफ लगातार बोलते रहते हैं। क्या मोदी जी ने एक भी काम अच्छा नहीं किया? जैसे हम स्वीकार करते हैं कि आपने कुछ काम अच्छा किया।
नहीं नहीं, सेल्फी सेल्फी लेना सिखाया, सेल्फी लेना सिखाया, दो काम सिखाए,
देखिए, थोड़ा मन बड़ा करिए, आप यूनिवर्सिटी का काम करें, हम अच्छा काम करें। क्या मोदी जी ने एक काम भी अच्छा नहीं किया?
कहाँ किया?
अठारह घंटे काम करता है आदमी,
अरे वो तो रिक्शा चलाने वाला भी करता है।
ये देश चला रहे हैं, रिक्शा नहीं चला रहे हैं।
हाँ, नहीं चला रहे हैं देश, कहाँ चला रहे हैं?
हिंदुस्तान में, दुनिया में भारत का नाम लेने के बाद ब्रांड इंडिया का जो नुकसान हुआ था, आज कहा गया है।
हम रिक्शा वालों को, हम हम रिक्शा वालों को,
आज आज फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हिंदुस्तान में कितनी बड़ी है।
हम रिक्शा वालों को ई रिक्शा बगैर एक रुपया लिए दे रहे हैं, और आपके देश के प्रधानमंत्री बाईस परसेंट।
हम्म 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 आपके देश के नहीं, हमारे देश के प्रधानमंत्री।
चलिए वो नहीं, इस
हाँ चलिए नहीं, हमारे देश के प्रधानमंत्री कि ये इस देश के सारे संसाधनों पर मुसलमानों का अधिकार है, ऐसा प्रधानमंत्री ने कहा। इत, इतना इतना
जब ही अलीगढ़ मुस्लिम, इसीलिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया को ख़त्म कर दिया ताकि मुसलमान पढ़ ना सके, मजदूरी करे सड़कों पर।
क्या आपके यहाँ hindu नहीं पढ़ता है? आप तो आप तो अभिमान से बताते कि यहाँ पर hindu पढ़ता है।
ये ये इंस्टीट्यूशन ये इंस्टीट्यूशन मोदी जी ने नहीं बनाया है, और हम इस बात के लिए फ़िक्रमंद भी हैं और डरे हुए भी हैं कि जिस दिन उनकी नज़र इस पर पड़ जाएगी पता नहीं इसका क्या अंजाम होगा।
हम्म हम्म हाँ, ये तो पूरा हो जाएगा, आपको और मदद मिलेगी सरकार से, हिंदुस्तान की।
किससे? कौन सी सरकार? गवर्नर ने सिग्नेचर कर दिए थे तो प्रधानमंत्री की डांट पड़ी थी गवर्नर पर,
वो तो, तो पुराने प्रधानमंत्री थे ना।
narendar modi जी।
अच्छा, इनके कार्यकाल में, लेकिन चल रहा है। अगर प्रधानमंत्री चाहे तो कभी भी रोक सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मोदी ऐसा कुछ कर सकते।
ना, नहीं रोक सकते, देश कानून से भी चलता है।
और मोदी जी इसलिए कानून से चलता है, नहीं तो ऐसे भी लोग थे जो कानून को दाग ताव पे रखा कर क्या क्या चलाते।
ऐसा कानून, ऐसा कानून जिसमें देश का प्रधानमंत्री नेशनल इंटरनेशनल क्लियरेंस लिए बगैर दुश्मन मुल्क में जाकर अपना जहाज़ उतार दे। अगर कुछ हो जाता, अगर प्रधानमंत्री को ज़रा सी फांस लग जाती, हिंदुस्तान में लाखों मुसलमान मार दिए गए होते, कत्लेआम हो जाता।
अच्छा, आपको ये चिंता है, मुझे लगा बार बार आप मोदी जी की चिंता क्यों कर रहे हैं कि बगैर सिक्योरिटी गए।
क्यों नहीं है?
आपकी चिंता भारत के मुसलमानों की है, होनी चाहिए, प्रधानमंत्री की नहीं होनी चाहिए।
क्यों नहीं होना चाहिए? गुजरात की तरह हमारे जाएं हर जगह। प्रधानमंत्री तो ऐसी जगह चले गए जहां वो सेफ थे, वो तो आतंकवादियों में चले गए, उन्हें कौन कुछ कर लेगा, उनसे दोस्ती कर ली।
हम्म हम्म
नवाज शरीफ के यहाँ चले गए, अब उन्हें क्या खतरा है?
हम्म
लेकिन अगर प्रधानमंत्री को कुछ हो जाता
हम्म
क्या होता देश में? मालूम है आपको, जब बापू की हत्या हुई थी तो लोग जमा होना शुरू हो गए थे और हथियार भी इकट्ठे होना शुरू हो गए थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद गए प्रधानमंत्री पंडित नेहरू साहब के पास और बाजुओं से पकड़ कर उठा लिया। क्या करते हो? उनका चलिए All India Radio. All India Radio लाए और डायरेक्ट टेलीकास्ट हुआ प्रधानमंत्री का उस समय के कि बापू की हत्या एक सर फिरे नाथूराम गोडसे ने कर दी है।
हम्म,
नतीजा ये हुआ कि वो नफरत का तूफान जो उठा था वो दब गया।
हम्म। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि वहाँ एक एक्स्ट्रा गोली भी मिली थी जो नथुराम के बंदूक से ज़्यादा थी। तब के राजनेता भी नहीं चाह रहे थे कि आ, गांधी जीवित रहे।
देखिए, आरएसएस से कोई नहीं जीत सकता।
क्यों?
आपको जो अंग्रेज कह देगा आप वही कहोगे। बापू की हत्या को भी आपने इससे जोड़ दिया, क्योंकि बापू को आप मानते ही नहीं।
एक्स्ट्रा गोली निकली थी, वहाँ एक्स्ट्रा गोली निकली थी।
आप तो नाथूराम गोडसे के मानने वाले हो, आप बापू को कैसे मानोगे?
देखिए, हम बापू को हम तो हम तो बापू को हम हम बापू को जितना मानना चाहिए उतना मानते हैं।
आप तो बापू के हत्यारे को सम्मान देते हैं, तो आप कैसे? आप बापू को राष्ट्र नहीं,
हम सिर्फ इतना नहीं मानते कि दे दी हमें आज़ादी बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल।
नाथूराम गोडसे को कितना मानते हैं?
हम इस देश में तलवार चलाकर इस देश के लिए अपने शरीर पर बम बांधकर ब्रिटिशों को भगाने वाले क्रांतिकारी को नहीं भूलना चाहते।
नाथूराम गोडसे को। अरे ब्रिटिशर्स के खिलाफ आरएसएस आरएसएस ब्रिटिशर्स के खिलाफ था ही नहीं।
और उसमें मुसलमान भी था, उसका भी हमें अभिमान है। क्या बता रहे हैं आप? 1925 में आरएसएस की स्थापना हुई थी।
आप इतिहास के खिलाफ नहीं जा सकते।
यही तो आपकी खासियत है, एक झूठ को आप बार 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 बोलते हैं, उसको सच साबित करना चाहते हैं।
वो सारी चिट्ठियां, अच्छी बात है, आरएसएस ने अपना उसूल मेरे ऊपर तय कर दिया।
सीख लिए आप।
सीख रहा हूं, आप ही से तो सीख रहा हूं, तभी तो जिंदा हूं।
गांधी की बात, गांधी के साथ क्रांतिकारियों के, गांधी के साथ क्रांतिकारियों की तो बात करिए।
आप ही से सीख रहा हूं तभी जिंदा हूं। बापू के हत्यारे को सम्मान देंगे बापू से ज्यादा?
कभी नहीं कहा हमने।
क्यों?
देखिए, हमने बापू से ज़्यादा नहीं दिया। हालांकि हालांकि नथुराम कोई सरफिरा नहीं था, नथुराम कोई गुंडा नहीं था, नथुराम कोई आतंकवादी नहीं था, नथुराम एक पुस, तीन पुस्तक लिख चुका था, नथुराम एक पेपर का संपादक था, नथुराम एक बुद्धिजीवी था।
आपने एक हत्यारे को सम्मान दिया? बापू की हत्या, बापू की हत्या करने वाले को, बापू की, बापू की हत्या करने वाले को आप हत्यारा नहीं कहेंगे?
नहीं, हत्यारा तो थे ही, उन्होंने फांसी मिली और उनको पता था। उन्होंने अपने भाषण में, अपने पत्र में कहा है, अपने ज़बानी में कहा है कि मैं ऐसा काम करने जा रहा हूँ कि मुझे इससे सम्मान नहीं मिलेगा, शतकों तक मुझे निंदा सहनी पड़ेगी, लेकिन हिंदुस्तान के लिए काम जरूरी है।
कहाँ साठ साल में सम्मान मिल गया, साठ साल में सम्मान मिल गया, कहाँ शतक आए?
मैं समर्थन नहीं कर रहा हूँ, मैं उनका पक्ष दे रहा हूँ। हाँ।
साठ साल में सम्मान दे दिया आपने, कहाँ शतक आए?
देखिए, गांधी को भी अपने गलतियों से भविष्य में भी बचना चाहिए। ये घटनाएं प्रिय नहीं होती, लेकिन ऐसी घटनाएं इतिहास बनाती है, इससे सीख लेनी चाहिए।
बापू को, बापू को जिन लोगों ने, बापू, बापू को जिन लोगों ने सुना है वो बापू को जान नहीं सकते।
इसलिए आप गांधी बनने का प्रयास मत करिए, ना जीना बनने का प्रयास करिए।
बापू को पढ़ने की ज़रूरत है।
आरएसएस के साथ एक बड़ी परेशानी यह है कि वो फुटपाथ पर रखा हुआ जो इतना सा किताबचा होता है उसे पढ़कर आरएसएस का कार्यकर्ता बनता है। इनसे कहिए इतिहास पढ़ें, और इतिहास पढ़ने के लिए बड़ी मोटी मोटी किताबें पढ़ना पड़ती हैं।
नहीं, इतिहास किसका पढ़े?
और बहुत से इतिहासकारों को
चाटुकारों ने लिखा हुआ इतिहास पढ़ के क्या फ़ायदा है? इतिहास वो पढ़ना चाहिए जो सच्चा था। ब्रिटिशों के जो गुलाम थे, मुगलों के जो गुलाम थे, उन्होंने लिखा हुआ।
डॉक्टर डॉक्टर ताराचंद को आप चाटुकार कहेंगे, क्या कहेगा इतिहास आपको, क्या कहेगा इतिहास?
नहीं, मैं मैं नाम लेके नहीं बता रहा हूँ, मैं नाम लेके नहीं कह रहा हूँ, लेकिन बाबर को बाबर को शहंशाह कहने वाला, औरंगजेब जैसे दुष्ट आदमी को शहंशाह कहने वाला इतिहास क्या हो सकता है?
अगर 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 राजा महाराजा लेकर आए थे मुगलों को, मैं नहीं लाया था।
वो तो जिन्होंने लाया वो स्वार्थी थे, स्वार्थी थे।
क्यों क्यों आप क्यों आप मुझसे इतिहास के पन्ने उलटवाना चाहते हैं?
मैं मैं आपको नहीं कह रहा हूँ, लेकिन लेकिन
जो लोग विदेशियों को लेकर आए थे वो हिंदुस्तानी थे, विदेशी खुद नहीं आए थे भारत में। टीपू सुल्तान को मरवाने वाले भी हिंदुस्तानी थे, वरना अंग्रेज कभी नहीं आया होता।
लूटने के लिए आए थे, लूटने के लिए आए थे, और आज उनका महिमा मंडन हो रहा है। वो लुटेरों के नाम से बनी मस्जिद के लिए आप कह रहे हैं कि बाबरी शहीद हो गई, राम का मंदिर को रोक रहे।
बाबर ने बाबरी मस्जिद नहीं बनवाई, यही नहीं मालूम आपको
उनके नाम से, मैं कह रहा हूँ उनके नाम की मस्जिद है। क्या Azam Khan को प्रेम है?
कहाँ है?
क्यों प्रेम है बाबरी मस्जिद से?
आपने नाम बदल दिया होता उसका, सुदर्शन मस्जिद रख दिया होता, क्या परेशानी थी?
<laughs> ऐसा होगा तो उसके अंदर एक hindu नहीं, एक मुसलमान भी नहीं जाएगा।
आप जानते हैं आप कितने कट्टर हैं।
नहीं, मैं हूँ, मेरे, मैं इतना कट्टर हूँ कि मैं दूसरे के, मैं मैं
कि किसी मुसलमान को मंदिर में नहीं आने देंगे, लेकिन हमारी मस्जिद में कोई भी hindu भाई जा सकते हैं।
मैं Azam Khan को कहता हूँ, अभी इस वक्त हम लाइव कैमरे में जाएंगे, दुनिया का कोई भी मंदिर आपको आने से रोकेगा नहीं, कोई नहीं रोकता है, आपको नहीं रोकेगा।
अरे हिंदुओं को रोकते हैं, मैं तो मुसलमान हूँ। अरे मुझे
एक एक मस्जिद में Suresh Cwhanke को लेके जाइए, एक मस्जिद में Suresh Cwhanke को लेके जाइए,
आप हिंदुओं को नहीं आने देते। आप आप अगर उस मस्जिद में आप रोक दिए जाएं तो मस्जिद ही नहीं है, नहीं रोके जा सकते, नहीं रोक।
रोके जाते, प्रवेश ही नहीं है, अपनी अपनी महिलाओं को प्रवेश नहीं है।
अल आपने बहस बदल दी। किसने कहा महिलाओं को रोका जाता है? मस्जिद में महिलाओं और मर्दों की एक साथ जमात होती है। आप खाना काबा में चले जाइए, मस्जिद नबवी में चले जाइए, लेकिन हाँ कांधे से कांधा मिलाकर अब नहीं खड़े होते। रसूलुल्लाह के ज़माने में हुआ करते थे।
नहीं, ठीक है,
जब अखलाकी तौर पर समाज ख़राब होने लगा तब महिलाओं को अलग खड़ा करना शुरू कर दिया गया, लेकिन मस्जिद में औरतें नमाज के लिए अलाउड हैं।
खैर हम हम धार्मिक मसले पर ही ज़्यादा बात करें, क्योंकि आप क्या है,
असल में किसी ने मुसीबत यह है, मुसीबत यह है, आपकी दोस्ती हुई भी तो दिल्ली के इमाम से, आपकी दोस्ती हुई तो हैदराबाद की बिरयानी वाले से, आपकी दोस्ती किसी अच्छे मुसलमान से हुई नहीं।
कभी भी नहीं, ऐसे बिल्कुल नहीं। मैं एज ए Suresh Cwhanke बताता हूँ, इन दोनों को मैं देशद्रोही, नमक हराम कहता हूँ। ये कभी भी हिंदुस्तान के नहीं हो सकते, जो अपने परिवार के नहीं हो सकते, तो उसका भी हराम हो गए ना आप अगर है तो भी।
मगर नमक तो आरएसएस का, अरे आरएसएस का नमक खाते हैं, तो फिर अब क्या करें, हमारी तो मजबूरी है।
ऐसे ये इन लोगों का नहीं कहते हम, हमें एक समय ये चलेगा कि मुंह पर बोलने वाला आदमी चलेगा, लेकिन आप आप अगर काम अच्छा करने का दावा करते हैं तो अच्छा बोलिए ना, अच्छा बोलने में क्या दिक्कत है?
आप भारत में कोई भारत में कोई मूवमेंट अगर हथियार के साथ चलता है, अगर दहशत के नाम से चलता है तो भारत का हितैषी नहीं।
किसी का नहीं चलता। मदरसों में पढ़ाया जाता है, किसी संघ की शाखा में, किसी संघ की विद्यालय में शस्त्र नहीं दिया जाता।
अगर अगर
प्रधानमंत्री बनना है तो बनिए ना, सीधा होके हिम्मत से बनिए, हौसला रखिए, टक्कर दीजिए। ये सारा हैट्रेड फैलाने की मुसलमानों के नेता है। आज भी हम ये मानते हैं कि आज हिंदुस्तान में आपसे बड़ा मुसलमानों का कोई नेता नहीं, ये फैक्ट है।
जो हिंदू मेरे पास आ जाते हैं मैं उनका भी नेता हो जाता हूँ, क्योंकि वो मुझे समझ लेते हैं।
अभी तक ऐसे हिंदू दिखे हैं, मिले नहीं हैं। मिलूंगा, मिलूंगा, मिलूंगा ना।
आप दस बार मिल लीजिए मुझसे, मैं आपसे मिलूंगा, फिर देखता हूँ आप कैसे बुरा कह लेंगे मुझे। आई चैलेंज।
देखिए हम तो ऐसे हैं, आप
इसलिए कि हम तो बिल्कुल खुली खुली किताब हैं। आप हमारे घर में रहिए चलकर, देखिए हमारा कैसा घर है, कैसा जीवन है। आप हमारे साथ रहिए।
देखिए ये, ये ajam khan कितने लोगों ने देखा है?
हम कि, हमारी सिक्योरिटी में शायद एक आध हिंदू हो, सरकार चली जाती है तो सिर्फ एक रोशन लाल नाम का है जो हमारे साथ होता है। हम तो कभी मुसलमान को नहीं रखते। आप किस बताइए, आपके प्रधानमंत्री ने, आपके आरएसएस के नेताओं ने कितने मुसलमानों को रखा है सिक्योरिटी में?
नहीं, बाकी लोगों का तो मुझे नहीं पता। मेरी सिक्योरिटी में कभी-कभी मुस्लिम भी ड्यूटी पर आ जाते हैं, मैं रखता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं।
वो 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 तो रूटीन वे में आ जाते होंगे, लेकिन मेरी इच्छा से रहते हैं हिंदू।
हाँ हाँ। लेकिन फिर अगर ऐसा ajam khan है तो ऐसे ajam khan दिखते क्यों नहीं?
ऐसा ही है, ऐसा ही आप नहीं देखने देखते क्योंकि आपका उसमें फ़ायदा नहीं है।
क्यों नहीं दिखते? हम विदाउट ब्रेक चला रहे, आपकी एक बात को काट नहीं रहे। और तीन बार अब तक मैं बोल चुका हूँ कि ऐसे शैक्षणिक काम के लिए कोई भी काम करे, हम वहाँ पर ajam khan है या कौन ये नहीं देखते। ये काम अगर अच्छा है तो उसकी मदद होनी चाहिए।
हमने अपने पूरे जीवन में अगर किसी एक हिंदू को नुकसान पहुंचाया हो, अपने कलम से या अपनी ज़ुबान से या अपने अमल से, आप हमें उसका नाम बता दें, हम राजनीतिक जीवन छोड़ने को तैयार हैं।
आप मोदी, मोदी इतना अच्छा काम करते, उनका नुकसान ही तो पहुंचा रहे हैं।
एक नाम। अरे आप मोदी जी से क्योंकि नाराज़ हैं इसलिए बार बार प्रश्न कर रहे हैं। आरएसएस से उनकी लड़ाई है, वो कहते हैं मैं आरएसएस के ऊपर हूँ, आरएसएस कहती है कि नहीं हमारे नीचे रहना होगा।
नहीं नहीं नहीं, अरे क्या क्या <laughs> ये तो
आपके प्रश्न बार बार कहकर मुझसे वो सुनना चाहते हैं जिससे आरएसएस खुश हो आपकी। हम्म? मोदी जी नाराज़ हों,
तो आपको मोदी जी की नाराजगी कहाँ चिंता है?
नहीं चिंता है।
क्यों है?
देश का बादशाह नाराज़ हो जाएगा तो प्रजा का क्या होगा? मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं हैं, बादशाह।
<laughs>
बताओ इतना महंगा सूट कौन पहनता है?
एक सूट पहन लिया, वो भी गिफ्ट था, और वो भी बेचा कितने में? फिर आप कहेंगे कि प्रधानमंत्री बिजनेस करता है।
अच्छी बात है, देश के बादशाह के कपड़े नीलाम हो, ये अच्छी बात है।
हाँ? अगर इस यूनिवर्सिटी के मदद के लिए आपका ऊपर प्रेम करने वाला आपका कोई फैन आपके इस जैकेट को ज़्यादा पैसे देकर खरीदने के लिए तैयार है, तो इस यूनिवर्सिटी के मदद के लिए आपने जैकेट देना चाहिए।
वो मुझे जलील करना चाहता होगा।
नहीं, जलील के लिए नहीं है।
अगर उसे देना है तो बगैर इस जैकेट के लिए देगा, लेकिन क्योंकि वो घटिया आदमी है, वो मेरी जैकेट खरीदना चाहता है, इसलिए ऐसे घटिया आदमी की कोई मदद नहीं ली जा सकती।
हाँ, लेकिन आपको ऐसा क्यों लगता है कि लोग आपके खिलाफ है, आपके कपड़े उतारना चाहते हैं?
नहीं, जो किसी का जो किसी का लिबास खरीदते हैं, किसी के कपड़े खरीदते हैं और फिर ये देखते हैं पैंट उठाकर कि इसमें बाईं टांग थी, इसमें दाहिनी टांग थी, और ये देखो इसमें क्या क्या था।
इससे सम्मान नहीं बढ़ता।
आपको आपको क्यों लगता है हमेशा कि आपके खिलाफ, आपके पार्टी में भी आपके खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है, ऐसा आपको लगता है? आपके
मैंने तो कभी नहीं कहा, आप कह रहे हैं।
नहीं, आप आप खुद आपके, आप तो कह रहे हैं ना कि अमर सिंह को आपकी इच्छा के बगैर ले लिया, तो आपके आपके खिलाफ हो ही रहे हैं।
बहुत से काम इच्छा के बगैर होते हैं। पार्लियामेंट्री बोर्ड में अक्सरियत से जो तय हो जाए, मेरा रेजोल्यूशन है, मेरा रेजोल्यूशन
लेकिन आप मुसलमानों से चंदा लेते नहीं, ऐसा भी सुना है।
घटिया से नहीं लेता, नहीं लेता।
क्यों?
अब देखिए वो दिल्ली वाला देगा तो थोड़े ले लूँगा, वो बिरयानी वाला देगा कैसे ले लूँगा, वो तो आपका आदमी है, उससे कैसे ले लूँगा।
जो अपने माँ बाप का नहीं, जो अपने धर्म का नहीं, वो मेरा क्या हो सकता है, मेरा क्या हो सकता है।
लेकिन आर एस आर एस एस का है, आर एस एस का है।
खैर ये ये इतना सारा जो काम बचा है, लोग कहते हैं कि आप बड़े बड़े सपने दिखा रहे हैं, ये कैसे पूरे होंगे?
ये सामने गर्ल्स हॉस्टल है।
यहाँ तो बहुत काम अभी अधूरा है।
हमारी जापान गवर्नमेंट से बात चल रही है, वो लोग कैंसर का यहाँ पर यूनिट लाना चाहते हैं, कैंसर की रिसर्च लैब लाना चाहते हैं, उसके ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर्स लाना चाहते हैं। अगर मैच्योर हो गया तो ये बहुत बड़ा काम होगा। और आपको एक खुशखबरी ये भी देना चाहते हैं, हमारे जैसे मुसलमान को जिसे आप बहुत बुरा आदमी समझते हैं, डॉक्टर वेणुगोपाल, जिन्होंने पहला बाईपास ऑल इंडिया में किया था, जिन्हें बाईपास का जन्मदाता कहते हैं, वो शायद किसी ही दिन हमारे मेडिकल कॉलेज को ज्वाइन करने वाले हैं। और वो हमसे कहते हैं कि यार तुम तो इतने अच्छे आदमी हो, लोग तुम्हें बुरा क्यों कहते हैं?
हम भी तो कह रहे हैं ना, अच्छे हैं तो आप दिखे ना।
अब कैसे दिखें, कैसे दिखें?
हाँ, अपनी जुबान में मिठास लाइए। जो यहाँ विष की थैली रखी है उसको ज़रा निकाल दीजिए बाजू में।
ये कहते हैं कि जो एक
हिंदुओं के बारे में प्रेम से बात करिए।
लोग ये कहते हैं, मैं एक बार जिससे बात कर लेता हूँ मेरा हो जाता है, अब और कहाँ से प्रेम लाऊं? अब मेरा वो प्रेम तो है नहीं जो गोरखपुर वाले का।
आप एक बार बात कर लेते तो दो तीन दिन आपकी ब्रेकिंग न्यूज़ चलती है।
हाय
गोरखपुर वाले का क्या है, वो तो सन्यासी है, त्यागी आदमी है।
हाँ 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 हाँ
आप उनको शादी करने की सलाह देते हैं।
बुरी बात कहता।
एक hindu को, एक hindu संत को जिसने आपका सब कुछ त्याग दिया, उसको शादी की सलाह देना, वो कोई मुल्ला मौलवी है? चार चार शादियां करे,
अरे एक ही से नहीं गुजारा हो पाता, चार कौन करेगा, एक ही परेशान कर देती है।
ऐसा ऐसा
तो शादी वो क्यों नहीं कर रहे हैं?
नहीं, ये तो hindu धर्म में एक परंपरा है।
अगर सारे लोग शादी करने से मना कर दें तो क्या होगा, समाज तो ख़त्म हो जाएगा, संतान ही पैदा नहीं होगी।
नहीं, समाज तो वैसे भी डरा हुआ है कि पैंतीस सालों बाद जब मुसलमान हिंदुस्तान में ज़्यादा हो जाएंगे तो क्या होगा, वो वैसे भी डरा हुआ है।
मुसलमान चार शादियां करना शुरू कर दें तो पैंतीस साल में नहीं और पहले हो जाएंगे।
हाँ, लेकिन कर ही रहे हैं ना।
कहाँ कर रहे हैं, कहाँ कर <laughs> कहाँ नहीं, पाँच छः की तो इजाज़त ही नहीं है।
आपका आपका कहना है पाँच छः से चार पे आ जाए। अच्छा, चार की है और चार के चवालीस की है, चालीस की कितनी है?
चार किए कहाँ करते हैं? मैं ही नहीं कर सका, दूसरा कौन हिम्मत करेगा?
नहीं, ऐसे जो ज़्यादा बोलने वाले होते हैं उनका घर में कम चलता है, वो मैं जानता हूँ।
ये आपको किसने, ये किसने बता दिया आपको?
भाभी जी खुश हो जाएगी, भाभी जी खुश हो जाएगी।
हर शरीफ मर्द अपनी बीवी से डरता है।
हमारी कई चीज़ों में भले असहमति हो, लेकिन आपने जो शैक्षणिक कॉम्प्लेक्स यहाँ पर खड़ा किया, यूनिवर्सिटी खड़ी की है, इसको हम लोगों को दिखा रहे हैं, इसीलिए दिखा रहे हैं कि अच्छा काम कोई भी करे उसको हम दिखाने के लिए तैयार हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि इसके साथ साथ आप ज़रा देशभक्ति का माहौल भी अपने कैंपस में लगाए। आपने आइनॉक्स थिएटर से लेके तमाम चीज़ें, राष्ट्रपति भवन, साउथ ब्लॉक अपना ही खड़ा किया है, प्रधानमंत्री तो आप जब बने, पार्लियामेंट भी आप खड़ी करे, तो यहाँ ज़रा हिंदुस्तान का भी तिरंगा लहराए, भारत माता का नाम हो, देशभक्ति बढ़े, यहाँ से कम से कम यहाँ से निकलने वाला जो स्टूडेंट है वो कभी आईएएस में सहभागी ना हो, वो राष्ट्र के निर्माण में लगा जाए, ऐसा भी कुछ करिए।
मुझे जी जी पार्लियामेंट भी देखिए कैसी सभ्य गालियाँ सुनना पड़ी हैं। बहरहाल हम जो जो राष्ट्रध्वज लगा रहे हैं, ये देश का सबसे ऊंचा राष्ट्रध्वज होगा, 220 फीट ऊंचा होगा और 15 अगस्त को हम ही इसे चढ़ाएंगे।
चलिए, तो हम आशा करते हैं कि हिंदुस्तान का तिरंगा राष्ट्रध्वज जो सबसे ऊंचाई पर आप लगा रहे हैं।
मैं प्रधानमंत्री का दावेदार हूं, आप मुझसे बड़ा देशभक्त कौन है?
<laughs>
हाँ, लीजिए, एक ऐसा व्यक्ति जो
कभी कभी जिन्ना ने भी यही कहा था और बन नहीं पाया तो दूसरा देश बना लिया था।
बापू ने तो चाहा था कि देश ना बने। मौलाना आज़ाद ने अनडिवाइडेड हिंदुस्तान का सपना ही नहीं देखा था, उसी को देखते देखते मर गए थे।
हम्म। नेहरू ने तो नेहरू ने तो क्या क्या समस्याएं बना के रखी हम जानते हैं, लेकिन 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 ajam khan,
लेकिन पंडित नेहरू, सरदार पटेल, सरदार पटेल भी, आप दोनों लोगों ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने और सरदार पटेल साहब ने मिलकर देश बांटा है, पाकिस्तान आपने बनाया है, हमने नहीं बनाया।
लेकिन आप वचन दे, आप
हमारे सामने उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑप्शन था पाकिस्तान जाने का, आपके पास नहीं था। माफ़ कीजिए, आप नहीं जा सकते थे पाकिस्तान, मेरे पूर्वज जा सकते थे, हम नहीं गए पाकिस्तान क्योंकि हमें यहाँ ये सब करना था।
उसमें से बहुत से यहाँ रह के आप बोलते हैं कि लड़के लिया पाकिस्तान अब हंस के लेंगे हिंदुस्तान,
कितना मारोगे मुसलमानों को अपने ये नारे देकर आप?
ऐसा लोग कहते हैं। इसमें क्या झूठ है?
आप कहते हैं, अरे वैसी आपका है, वैसे आपके अंदर हिम्मत नहीं है, आपके अंदर हिम्मत नहीं है, आपको ये हिम्मत दी गई है क्योंकि आप इसी के लिए काम कर रहे हैं।
झूठ क्या है इसमें? मैं ये मेरे में हिम्मत है, मेरे में हिम्मत है कि मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूँ। हाँ, उन क्या कौन हिम्मत देगा? हम तो उसकी हिम्मत पर चलते हैं बस।
उसकी हिम्मत पर चलते तो गुजरात में मासूमों को क्यों मारते?
अरे क्या बोल, एक एक साल में दो डेढ़ सौ दंगे उत्तर प्रदेश में करने वाले लोग।
हम्म, गाय गाय के गाय के गुमान पर गाय के गुमान पर इंसान की जान ले लेंगे
तो दादरी में जो फ्रिज के अंदर निकला वो गाय का मांस था ना, उसमें क्या है?
तो इंसान मार देंगे,
नहीं, गाय तो गाय तो इस, अगर इंसान गलती करेगा।
इंसान मार देंगे आप इसके लिए। और प्रदेश में कितने प्रदेशों में गाय कटती है कानून से?
हम्म
ममता बनर्जी के ओथ में गए आपके मंत्री जी, जहाँ गाय कटती है कानून से।
वो बदलना चाहिए। कल रोकेंगे, कल रोकेंगे, कल रोकेंगे।
ये दोहरा कानून नहीं, आपकी दोहरी जबान, दोहरा चरित्र। दिल्ली के अंदर प्रधानमंत्री की नाक के नीचे सारे पांच सितारा होटल में जिंदा गाय जाती है, काटी जाती है, बेची जाती है, मेनू में गाय के गोश्त की कीमत लिख कर आती है
हम एज ए सुदर्शन टीवी इस मांग को करते हैं कि देश के किसी फाइव स्टार नहीं, सेवन स्टार नहीं, कहीं पर भी नहीं होना।
ना। आप कहिए प्रधानमंत्री से कि कल कल से आप कहिए प्रधानमंत्री से कहिए कि पांच सितारा होटल में कल से या तो गाय बंद हो या प्रधानमंत्री त्याग पत्र दें,
कहेंगे ये इस कार्यक्रम से हम प्रधानमंत्री को आह्वान करते हैं कि गौ हत्या बंद होनी चाहिए। नहीं, आपको त्याग पत्र में ज़्यादा रुचि है कि वो गाय का मांस रोकने में।
क्योंकि मुझे प्रधानमंत्री बनना है।
तो लड़िए ना, लड़के करिए ना, डिवाइड करके मत करिए, लड़िए, सामने आइए, चुनाव लड़िए। चलिए आज के कार्यक्रम में, हालांकि ये मेरा अब तक का सबसे लंबा इंटरव्यू हुआ है।
कुछ बदले ना बदले।
हिंदुस्तान को आपको सवाल ही इतने पूछने की क्या करो, ये टाइम की कमी है, अदरवाइज़ बहुत कुछ पूछना है, दोबारा उसके लिए आएंगे।
बहुत धन्यवाद, बहुत
आपको इस यूनिवर्सिटी के काम के लिए शुभकामनाएं देते हैं और आशा करते हैं कि हमारी ये भेंट यहाँ पर जो विष है वो जाएगा, अमृत आएगा, मिठास आएगी।
बहुत।
धन्यवाद।